सो, दोस्तों हमारे पास आ गया है Redmi Note 10। हम इसको अब खोलेंगे और खोल के मैं दिखाऊंगा इसमें क्या क्या मिलता है और इसके क्या क्या स्पेसिफिकेशन है। तो आगे आप जैसे बॉक्स पे देख सकते हो, ऊपर जैसे कि हमेशा लिखते हैं India's number one smartphone brand, made in India है, Xiaomi है, और नीचे लिखा है full H D AMOLED dot display. पहले जितने भी आ चुके हैं इसमें redmi note के, वो वाले क्या थे, वो वाली जो डिस्प्ले थी वो थी एल सी डी। ये वाली जो डिस्प्ले है ये है एमोलेड, ठीक है, ये एल ई डी डिस्प्ले होती है। तो इस यही मेजर इसका डिफरेंस है और मुझको भी बहुत पसंद आया ये वाले फ़ोन में। इसमें जो आपको कैमरा मिल रहा है वो है फोर्टी एट मेगा पिक्सल का क्वाड कैमरा। और अगर साइड पे देखो तो साइड पे बस Redmi note 10 लिखा हुआ है, ठीक है। पीछे इसकी इंफॉर्मेशन है, full H D AMOLED, forty eight megapixel quad camera और फाइव थाउजेंड जो इसकी बैटरी है। इसके साथ आपको थर्टी थ्री वॉट का फास्ट चार्जर मिल रहा है। और इसमें जो प्रोसेसर है वो है एस ओ सी, वो है क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन सिक्स सेवेंटी एट। तो दोस्तों जो ये वाला है शैडो ब्लैक, शैडो ब्लैक वाला कलर है, सिक्स जी बी और एक सौ अट्ठाईस के साथ। तो दोस्तों इसकी हम करते हैं सील ब्रेक। दोनों बाकी साइड पे कुछ नहीं है। इधर इसके जो डिटेल्स है लिखी हुई है, कितनी एम आर पी है। इसकी जो एम आर पी है वो है सेवनटीन ट्रिपल नाइन और ये अभी अवेलेबल है अमेज़ोन पे फोर्टीन थाउजेंड का। फोर्टी थाउजेंड का बाय किया मैंने। तो इसको खोलते हैं। काफ़ी कुछ मैंने एक्सपेरिमेंट कटर कर रखे हैं कटर से, देख सकते हो आप। और ये हमने कर दी इसकी सील ब्रेक। ये रहा सबसे पहले हमारे पास फ़ोन। ये लगता पहले ही रीस्टार्ट हो गया। तो पहले इसके कंटेंट्स देखते हैं। पहले हमारे पास आ गया फ़ोन, इसमें कवर होगा इसका। पैकिंग थोड़ी सी चेंज है, नोट नाइन में ऐसी पैकिंग नहीं थी, उसमें अलग तरीके थी। ये पहले आ गया आपके पास कवर। नोट नाइन में, नोट नाइन प्रो में ब्लैक कलर का आया था ये वाला कवर, वो वाला बढ़िया है, वो गंदा भी होता है तो होगा तो पता नहीं लगेगा, ये आराम से ही पीला हो जाएगा कुछ टाइम के बाद। ये रही इसकी यूज़र मैनुअल जो हम पढ़ने नहीं वाले, अगर आपको मन है तो देख सकते हो। और इसके साथ ये है यूएसबी टाइप सी केबल, बिल्कुल नई नवेली, जैसे वन प्लस अपने केबल्स अलग तरीके की देती है, इन्होंने अंदर ऐसे ऑरेंज दिया हुआ है, रेड भी नहीं है ऑरेंज है। केबल रख दिया हम साइड पे। और ये है इसकी स्क्रीन के बाद इसमें जो सबसे बढ़िया चीज़, वो है ये वाला 33 वॉट का फास्ट चार्जर। तो जो इसका चार्जर है दोस्तों, आप देख सकते हैं output 5 volt 3 ampere, 9 volt 3 ampere और 12 वोल्ट 2.25 एम्पियर पे ये देता है 33 वॉट का। और नीचे भी लिखा हुआ है 20 वॉट और 11 वॉट में भी ये देता है। तो ये वाला 33 वॉट का चार्जर है। तो दोस्तों अब हम निकालते हैं फ़ोन को, ये साइड पर रख देता हूँ। अब हम लेते हैं फ़ोन को। फ़ोन की जो पन्नी है, पन्नी निकालते हैं। ये ऑलरेडी मैंने इसको सेटअप कर दिया है पहले ही, ताकि मेरे को सेटअप ना करना पड़े। वाह, न्यू फ़ोन। जो पहले से पहले वाला था नोट 9, ठीक है, उसमें आपको मिलता था ग्लास, उसकी जो ग्लास बैक थी वो थी ग्लास की, बट इसमें है, इसमें जो बैक है वो है किसकी? प्लास्टिक की। इसको भी हम निकाल लेंगे ध्यान से, ये नहीं यूज़ करना, याद आया मेरे को, प्लास्टिक पे ये स्क्रैच डाल सकता है, अगर ग्लास हो ग्लास पे ये स्क्रैच नहीं डलता। ये भी दोस्तों ये आप संभाल के रख सकते हो, ये कभी मत फेंका करो। मान लो अगर आपका फ़ोन चोरी हो गया और अगर आपको अपने I M E I number चाहिए तो ये सब आपके गत्ते पे, आपके ये डब्बे पे किधर गया, तो ये सब चीज़ें आपके डब्बे पे भी लिखी होती हैं, ये देख सकते हो। और आप ये भी अपने साथ संभाल के रख सकते हो अगर आपने कहीं और पे लगाना है। तो दोस्तों जो मेरे पास है Redmi Note 9 Pro, जो पहले था ये, इसमें था गिलास, गिलास <laughs> पहले इसमें था ग्लास, और अब जो है, अब इसके साथ ये मिल रहा है प्लास्टिक, ठीक है। तो आपको ये बड़े ध्यान से रखना पड़ेगा। इसमें आप क्या कर सकते हो, इसमें आप पूरी स्किन चढ़ा लो, ये पीछे स्किन से क्या होगा, जो स्क्रैचेस हैं वो आपकी जो इस बॉडी है बॉडी पे नहीं पड़ेंगे, तो ये ज़्यादा देर तक न्यू रहेगा। आप कवर तो डाल लोगे, कवर से बढ़िया रहेगा, बट कवर के बीच में जो डस्ट जाती है उससे ये स्क्रैचेस पड़ते रहेंगे, तो वो चीज़ का दोस्तों आप ध्यान रखना। सो, दोस्तों ये थी हमारी unboxing Redmi Note 10 की। I hope आपको ये वीडियो बढ़िया लगी होगी। अगर आपको वीडियो बढ़िया लगी है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।